हेलो दोस्तों स्वागत आप सभी का स्लिपी क्लासिज में 60 दिन रहे गए हैं प्रिलिम्स 2019 को बहुत ही क्रूशल टाइम है आखरी दो महीने 60 दिन एक्जाम है मारा और इसलिए कुछ mixed questions करते हैं GS पर और जैसे बहुत सारे initiative चल रहे हैं जिस पर questions की बात हो रही है बहुत सारे चीजें revise की जारी है तो उन सब का फायदा उठाई है टू मिनट सीरीज हो चाहे previous past year paper discussion की बात हो ठीक है दोस्तों तो उन सब का फायदा उठाना exam में questions repeat होते हैं तो ये बहुत जादा जरूरी है कि हमें जो previous past year questions अमें धंक से आते हो ठीक है ओके चलिए सबसे पहला सवाल द दूसरा में जो चालू हुआ उसका एक ही feature है उसी के अंडर ही national institution of nutrition को चालू किया गया लागू किया गया दूसरा और दूसरी यहां पर जो option है में वो कह रही है कि ये जो हमारा national institution of nutrition है ये ICMR का part है ठीक है उसके अंडर ये काम करता है तो आपने मुझे बताना है कौन सी कौ कि यहां पर जो correct answer है that is two only portion अभ्यान का इसके अंदर कोई formation नहीं हुई थी national institution of nutrition 100 साल पुराना institution है 2018 में इसने 100 साल अपने पूरे किये जो स्थापित होने के ठीक है दोस्तों और ये जो public health nutrition वगारा को लेके एक important institution हाईदराबाद में स्थापित है ये 100 साल पूरे होगे इसल सवाल पूचा गया था इस वाल हरयाना के परी में सवाल है NIN पर तो इसलिए ये चीज़े important है ठीक है और जो ये इसके कुछ other इसकी जो branches है ये भी हमें एक बार देख लेनी चाहिए कि animal sciences के लिए drug toxicology के लिए and जो nutrition monitoring bureau बाकी ICMR की बात की हमने उसके बारे में जान लेते हैं और union जो health minister है इसके council को preside over करते हैं पोशन अभिहान सरकार ने 2017 में शुरू किया that is correct लेकिन 2018 में लागू हुआ था ताकि stunting, under nutrition, anemia, low birth weights इन सब को जो थोड़ा control किया जा सके etc और जो इसके बहुत सारे और components हैं जो states को भी हम involve करने के try कर रहे हैं तो आप एक बार उसको जादा importance दे ओके चलिए अगला यहाँ पर important एक जो question है आपने बताना है जलियावला बाग मासेकर जो हुआ उसके context में कौनसी कौनसी जो यहाँ पर statements है true पहला यहाँ पर लोग peacefully gather हुए थे जो protest करने के लिए क्योंकि कुछ national leader जैसे भगत सिंग, सत्यपाल और सेफुदुन किचलू यह arrest हो गए थे तो इनके जो arrest के खिलाब protest करने के लोगों लोग gather हुए थे जलियावला बाग में दूसरा जब यह जलियावला बाग मासेकर हुआ तो वाइसरावे कौन थे Lord Champsward क्या यह बात correct है ठीक है दोस्तों तो आपने मुझे बताना है कि कौनसी कौनसी statements है again पॉस करके सोचा जरूर कीजिए एक्जाम में प्राक्टिस करनी है तो ठीक है एक्जाम के प्राक्टिस इसी में है कि हमें given information में क्योंकि immediately आपको यहाँ पर मैं result बता देता हूँ तो knowledge तो मिल जाएगी definitely लेकिन थोड़ा एक्जाम का temperament build करना बहुत जरूरी है ठीक है दोस was secretary of state and James Ford was viceroy तो montford से आप guess कर सकते हैं यह 1919 के आजपास ही जब 1918 में ही लागू किये गए थे तो जलियावला बाग के बारे में आपको मैं बताओं दो तिन important बात है कि यहाँ पर बहुत ही कुछ important बात है मैं आपके लिए collection यहाँ पर निकाली 13 अपरल को हुआ बिसाखी के दिन और जो command किसकी थी General Dyer जो Colonel Dyer भी चलो बोल देते हैं Rowlet Act 1919 यहाँ लागू हुआ हुआ था लोगों को एकठा होने में यहाँ पर मना ही थी और जो leader सत्यपाल और सेफटन किस्ट थे भगत सिंग नहीं थे भगत सिंग बहुत छोटे थे तब ठीक है और डायर को जैसे टायर करने की बात भी होई रबिंदना टेगोर ने इस पर काफी रोज चिताया था और उन्होंने नाइट हुड को भी refuse कर दिया और उसके बाद लेकिन यहाँ पर ऐसा important है कि army का role है उसको ठोड़ा re-evaluate किया गया minimum force को लागू किया गया कि new policy of minimum force was put in practice and hunter commission जो लागू किया गया थाकि देखें कि जनरल डायर दोशी थे या नहीं उन्होंने लेकिन कोई खास penal या disciplinary action नहीं recommend किया जो जनरल जो करनल डायर के लिए and यहाँ पर important एक और नाम है Michael O. Doyer ठीकर डायर डायर में confused नहीं होना उनको assassinate कर दिया गया था by whom by Udham Singh in London 1940 में ऐसा किया गया उनको उ आप जाईए लोगों को गोलियों से भून दीजिए and secondly इनको main planner भी कहा जाता है तो इसलिए तो इनी को Udham Singh ने जो जाके London में shoot भी किया था असासिनेट किया था ठीकर दोस्तों तो कुछ important चीज़े हैं जो UPSC perspective से हमें पूछी जा सकती है and Viceroy तो हमें पता है Lord James Ward हमने बात किये भी ओके चलिए गीता गोपिनाथ हम बहुत जगाओं पर cover कर चुके हैं एक्जाम में question पूछा गया हर्याना में असरल सवाल लेकिन अभी आब बताईए अभी presently ये क्या है ठीक है ये World Bank की President है या फिर Chief Economist IMF की या Chief Economist World Bank की या फिर Chief Economic Advisor बना दिया गया है इनको Government of India का में इनको जो यहाँ पर ये जो रोल दिया गया है और अदरवाइज हावर्ड में प्रोफेसर भी है एक्सेटर बहुत सारी उपादिया है इनके नाम पर काफी important economist दुनिया में ओ चलिए next देखते हैं सवाल World Heritage Cities के context में यहाँ पर भी आपने मुझे true statement ही बतानी है पहला ये कह रहा है कि सरफ एक ही भारतिय सिटी वारा नसी है list में क्या ये बात सही है कि नहीं दूसरी ये list World Tourism Organization द्वारा maintain की जाती है तो आपको मुझे पताना है फटा-फट से कि इसमें से कौनसी कौनसी options है correct वारा नसी ये अहमेदाबाद ठीक है दोस्तों और ये list World Tourism Organization maintain नहीं करती है ये maintain करती है Organization of World Heritage Cities ठीक है OWC UNESCO द्वारा ही बनाई गई थी एक संस्था ये and otherwise ये non-commental organization है एक and 300 से जादा cities की ये list maintain करती है और इसमें सिर्फ एक ही भारती city है एहमदाबाद ठीक है दोस्तों और ये अगर आपसे पूछ सकते हैं कि 2017 में ही इसको add किया गया है वसे एहमदाबाद को भी इसलिए important है और ये cities आपसे पूछ सकते हैं इनको कौन represent करता है इन cities के को represent करते हैं उन cities के mayor ठीक है otherwise ये जो एक संस्ता है O.W.H.C. Organization of World Heritage Cities ये international non-profit and non-governmental organization है ठीक है तो ये important चीज़े याद रखनी है एहमदाबाद एकलौती इसी city है जो list में feature करती है चोलो दोस्तों आज का आखरी सवाल करते हैं देखते हैं कि ये 5 में से 5 लेने वाले कितने होंगे खिलारी है हमारे and ये है in context of Chola Kingdom आप इसमें villages called Urz ठीक है और के नाम से famous villages क्या ये बात सही है या vice versa दूसरा moving the villain ठीक है moving the villain title दिया गया था उन लोगों को जिनोंने वक्त पर अपने taxes पे नहीं किये ठीक है दोस्तों तो आप मुझे बताईए यहाँ पर कौनसी कौनसी statements हैं क्या ध्यान से पढ़ने हैं तो false all right one two both या none of these ठीक है दोस्तों तो information तो आपको मेली रही है लेकिन answer भी सही करना बहुत जादा जरूरी क्योंकि अब ultimately हम उस stage पर है अपनी तयारी के जहां पर answer सही करना ही सबसे important हमारे लिए हो जाएगा तो दोस्तों इसका right answer is two only कि सिरफ two गलत है that means false पूछा गया false मतलब two गलत ह मुवेंद वेलन का मतलब यह नहीं था मुवेंद वेलन हम देखते हैं भी क्या था यह बात सही है कि नाडू एक important administrative unit थी जिसको further और में तोड़ा हुआ था बहुत सारे और मिलके बन जाते थे जो कि generally हमारी NCRT लिखती है वो लिखती है कि जो settlement of peasants थी ठीक है जहां पर peasants र भी होता था and then उसके बाद यहां पर जो rich peasants थे वो वेलाला कास्ट के कहलाते थे और उनका सरकार पर जो overall government पर काफी अच्छा खासा control भी हुआ करता है ठीक है and जो जो चोला kings थे उन्होंने जो rich land owners को title दिया था जैसे क्या title था मुवेंद वेलन ठीक है वेलन का मतलब क्या ह एक peasant serving three kings ठीक है तो यह बात मुवेंद इस जो तीन राजाओं को serve करें ऐसा एक peasant ठीक है और उसके बाद आर यार जो जिसको chief कहते थे etc ताकि यह कुछ important लोगों को दिखाया जो जो हमें पता लग सकते कौन से लोग important है important titles है ठीक है rich land owners के chiefs के ठीक है मुवेंद वेलन अर RIR ठीक है तो यसी बाते को छोड़ा याद करने की कोशिश करेंगे ऐसी चीजों में अगर आप वक्त लगाएंगे तो हम उसको क्या कहते हैं यह वक्त को spend करना नहीं कहते हैं उसको वक्त को invest करना कहते हैं तो अपने वक्त को सबसे important जो सबसे जो आपको लगता है जो important now ठीक है 60 days है 60 days में जितना आप maximum अपने time को utilize कर सकते हैं पढ़ाई और revise करने में ठीक है read कीजिए मैं आपको simply चाहता हूँ पताना revise कीजिए and खुद को test कीजिए ठीक है बस that's it 60 दिन में अगर आप अपनी number of hour जो पढ़ाई कर रहे हैं 10 से 12 घंटे कर देंगे towards the end और बढ़ा देंगे तो pre निकालने के chances बढ़ सकते हैं ठीक है pre is a very very competitive game बहुत सारे लोग बैठते हैं means बिलकुल एक अलग तरहा की game हो जाएगे ना पहले pre को हमें ace करना बहुत जरूरी and लेकिन right strategy and right तरहा की महनत से हम कर सकते हैं ठीक है दोस्तों तो बस यही है इसी के लिए भी आपको crash course 2019 में भी जो आपको बहुत कुछ बढ़ाने के try कर रहे हैं जो कि बहुत concise तरहां से up to date और consolidate करके आपको समान देने के try कर रहे हैं मैं आपको simple example समझाता हूं कि हमने test बनाए total हमारे पास 32 tests है 32 tests की video discussions भी है and अगर लेट से एक video discussion लेट से अगर तीन घंटे की है हद से हद जो 100 questions discuss करने में अगर हम 200 minute ले रहे हैं मतलत तीन घंटे के आसपास तो 96 hours 96 hours में you end up learning a lot ठ इतने कितने लोगों से हम जैसे बात करते हैं जो अब हम आसपास दोस्तों को देखते हैं तो particularly ऐसे ऐसे लोग भी हैं जो 96 hours तो लगाता टीवी देख लेते हैं जो netflix पर कुछ प्रोग्राम वगरा तो 96 hours तो कुछ भी नहीं है back to back series खतम करते हैं तो मैं उनको सोच रहा है कि अगर बच्चे अगर इतना time invest करें हमारे test series देखने में तो कितना फाइदा हो सकता है और उनके solution सुनने में etc question attempt करो paper दो और उसको जाके जो video solution सुनो speed तेज करके सुन लोगे तो और जल्दी खतम कर लोगे तो and उसके बाद crash course कितने कितने concise 150 hours में you can end up learning a lot ठीक है दोस्तों त बस इसी तरहां से मैं आपको चाहरा था बताना कि बहुत ही cost effective तरीके से आप test series जो की video solutions के साथ है crash course सभी का फाइदा उठाए और पूरे पूरे videos देखें and उसमें से जो notes मिल रहे हैं जो PDF मिल रहे हैं important points को mark करके रखें premix तो रोज करते हैं इतना कुछ है पढ़ने के मिलने वाला में ठीक है दोस्तों चलिए मिलेंगे अपने अगले episode में bye bye take care and all the very best